सभी को नमस्कार और स्वागत है आप सभी का EAD ONLINE CLASSES में। जैसे कि हमारे सीरीज चल रही है आपका एक नंबर पक्का। एक नंबर पक्का का मतलब है हर एक वीडियो को जब आप देखेंगे तो आपको मिलेगा आपके एग्जाम का एक नंबर पूरा पूरा, ठीक है। तो इसी सीरीज में आज का हमारा टॉपिक है क्लॉक। तो घड़ी देखते हैं, पहले जरा दो चार बेसिक क्वेश्चन कर लेंगे, फिर मैं मेन क्वेश्चंस पे आता हूँ। देखो क्लॉक से रिलेटेड आपके पास दो चार क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जैसे कि मिरर इमेज पूछ लिया जाएगा, कोई टाइम गिवन होगा तो उसमें पूछेगा भाई दर्पण प्रतिबिंब क्या बनेगा इस समय का, एक्चुअल टाइम गिवन होगा। दूसरा अगर क्वेश्चन की मैं बात करूँ तो दूसरा पूछा जा सकता है आपसे वाटर इमेज, जो जल प्रतिबिंब है वो क्या बनेगा। तीसरे क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो तीसरा क्वेश्चन आपके पास बन सकता है एंगल से रिलेटेड। एक गिवन टाइम पे घड़ी के सुइयों के बीच, घड़ी के सुइयां मतलब हम बात कर रहे हैं यहाँ पे मिनट हैंड और आवर हैंड की, घंटे की सुई और मिनट की सुई की, उसके बीच में कितने अंश का कोण बनेगा, ये क्वेश्चन आ सकता है। या फिर उसने एंगल दिया हो कि चार और पांच बजे के बीच में 180 अंश का कोण किस टाइम पे बनेगा, तो उस टाइम वो टाइम पूछ रहा होगा आपसे, ठीक है। और जो आपके पास लास्ट टाइप का क्वेश्चन आता है वो आता है एरर क्लॉक पे रिलेटेड, मतलब जो घड़ी में एरर होती है उसके अकॉर्डिंग क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक। तो मेन हम बात करेंगे अभी यहाँ पे मिरर इमेज की। अगर आपके पास समय गिवन है, पहले बेसिक चीजें तो आपको पता ही होंगी कि किसी भी घड़ी में भाई अगर हम बात करें तो एक घंटे में हमारे पास होते हैं साठ मिनट, और अगर हम बात करें एक मिनट में, एक मिनट में हमारे पास होते हैं साठ सेकंड। और समय देखना सभी को आता होगा, ठीक है। यहाँ पे जो बात हमारी होगी वो एनालॉग क्लॉक की होगी। एनालॉग क्लॉक का मतलब है जिस घड़ी में सुइयां होती हैं उस क्लॉक की बात की जा रही है, ठीक। तो ये बेसिक चीजें पता ही होंगी, टाइम देखना आप सभी को आता होगा। जो दूसरी बात यहाँ पे है वो ये है कि आप जिस क्लॉक को हम यूज करेंगे इस, इस टाइप के क्वेश्चंस में वो ट्वेल्व आवर क्लॉक होगी, मतलब जिसमें एक से लेकर बारह तक नंबर पड़े होते हैं। ट्वेल्व आवर्स क्लॉक की बात करें, ट्वेंटी फोर आवर्स क्लॉक की बात करें, ट्वेल्व आवर क्लॉक की बात करें, ठीक। तो सबसे पहले पॉइंट की बात करेंगे, आज मैं आपको दो तीन पॉइंट्स इसमें समझाने वाला हूँ। तो सबसे पहले पॉइंट की अगर हम बात करेंगे तो हम कह सकते हैं मिरर इमेज, मिरर इमेज जिसको हम कहते हैं दर्पण प्रतिबिंब। तो भाई दर्पण प्रतिबिंब कैसे निकालते हैं किसी गिवन टाइम पे? जैसे कि उसने आपको टाइम दे दिया भाई कि पांच बज के चालीस मिनट, एक्चुअल टाइम है ये पाँच चालीस, और आपसे पूछा गया है कि ये मिरर इमेज क्या बनेगी इसकी, दर्पण प्रतिबिंब क्या बनेगा ये गिवन टाइम का। तो एक बेसिक सी चीजें आपको ध्यान में रखनी है कि दर्पण प्रतिबिंब निकालने के लिए हम जो टाइम होता है हमें गिवन टाइम, उस टाइम को हम सीधे सीधे ट्वेल्व में से या फिर इलेवन सिक्सटी में से माइनस कर देते हैं, ग्यारह साठ में से घटा देते हैं। तो इस टाइम को अगर मैं ग्यारह साठ में से माइनस कर दूं भाई तो आएगा मेरे पास, अगर हम इसे माइनस करेंगे तो ये ट्वेंटी आ जाएगा और ये सिक्स आ जाएगा। तो जो मिरर इमेज होगी मेरे इस टाइम की वो हो जाएगी मेरी सिक्स ट्वेंटी। बात क्लियर हो रही है? तो मिरर इमेज के लिए हम जो टाइम फाइंड आउट करेंगे वो 1160 में से माइनस कर देंगे। कई बार क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि मिरर इमेज में ये दिख रहा है, ये टाइम है, एक्चुअल टाइम क्या होगा? तो एक्चुअल टाइम के लिए भी आपको क्या करना है, 1160 में से ही माइनस करना है। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं इस पर। दूसरा पॉइंट जो यहाँ पे समझने के लिए है अभी आपके पास, वो है आपका वाटर इमेज। क्या है? वाटर इमेज, जिसको हम कहते हैं जल प्रतिबिंब। तो अगर आपके पास कोई टाइम गिवन है और पूछा जाए आपसे कि जल प्रतिबिंब क्या होगा इसका, तो जल प्रतिबिंब के लिए हम टाइम को 1830 या फिर 1790 में से माइनस करते हैं। क्या 1830 या फिर 1790 में से माइनस करते हैं, ठीक। तो जैसे मेरे पास टाइम गिवन है, हमें टाइम दे देगा, यही 540 गिवन है और हमसे पूछा गया कि इसका जल प्रतिबिंब कैसे बनेगा। तो कई बार लिखा होता है कि जल प्रतिबिंब निकालो, या फिर कई बार इस तरह से आपको दिया होता है। तो अगर आपका वर्टिकली मिरर बना रखा है तो वर्टिकली मिरर मतलब होता है आपका मिरर इमेज पूछा जा रहा है। अगर आपका हॉरिजॉन्टली मिरर बना रखा है तो हॉरिजॉन्टली मिरर का मतलब है कि जल प्रतिबिंब वाटर इमेज पूछी जा रही है। क्लियर है? चलिए तो इसमें देखते हैं, <clears throat> मेरे पास 540 गिवन था, हमने क्या कर दिया 1790 में से माइनस कर दिया 540। सो 540 को अगर हम माइनस करेंगे तो मेरे पास आ जाएगा 1250, तो 1250 मेरा आंसर हो जाएगा। लेकिन एक चीज़ आपको यहाँ पे समझनी है कि कई बार ऑप्शन में ये आंसर गिवन नहीं होता है, तो उस टाइम पे आंसर क्या होगा, उस टाइम पे मेरा जो आंसर होगा वो 1150 होगा। जो इमेज होती है वाटर इमेज वो एग्जैक्ट नहीं बन पाती है, तो वन आवर लेस भी आंसर हो सकता है। इस चीज़ का बिल्कुल ध्यान रखिएगा। ये दो पॉइंट्स क्लियर हो चुके होंगे। किसी भी तरह का आपको कोई क्वेरी होगी तो कमेंट जरूर कीजिएगा, ठीक है। आपके कमेंट्स में जो भी क्वेश्चंस आएँगे उसका आंसर जरूर दिया जाएगा। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर हम बात करें तीसरे पॉइंट की, इसी में ही यहाँ पे हम तीसरे पॉइंट की बात करें तो तीसरा पॉइंट आपके पास आता है एंगल फाइंड आउट करने का। क्या आता है भाई एंगल फाइंड आउट करने का? हमारे पास एक गिवन टाइम होगा। क्या होगा? टाइम गिवन होगा और हमसे पूछा जाएगा कि उस टाइम पे एंगल क्या होना है घड़ी के सुइयों के बीच, मिनट एंड और आवर एंड के बीच में। तो आप थोड़ा सा सही से देखेंगे तो एंगल के लिए फॉर्मूला लिखवा रहा हूं मैं डायरेक्ट यहाँ पे, sixty H minus eleven M by two.
ये मेरा फॉर्मूला होता है। एच का जो यहाँ पे मतलब है, एच का मतलब आवर्स, जितने आवर्स आपको दे रखे होंगे, और एम का मतलब हो जाएगा मिनट्स, जितने मुझे मिनट्स की होंगे। जैसे मैं यहाँ पे 540 पे ही एंगल अगर निकालूं तो मेरे पास एच की जगह पे आ जाएगा भाई 5 और एम की जगह पे आ जाएगा 40 by two. So we have 300 minus 440 by two. So 440 में से 300 माइनस करेंगे तो 140 आएगा upon two, so we have 70 degree. तो पाँच बज के चालीस मिनट पे जो एंगल बनेगा, जो कोण बनेगा घड़ी के सुइयों के बीच में, वो कोण बनेगा आपका कितना, 70 डिग्री। जो भी यहाँ से वैल्यू आएगी वो हमेशा हम पॉजिटिव वैल्यू लेंगे, क्योंकि आप देख रहे होंगे ये मॉडुलस साइन आपके पास है। क्लियर है? बात समझ में आ रही है आप सभी को? किसी भी तरह की क्वेरी के लिए आप कमेंट जरूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए, ठीक है। इसी तरह से हम इस सीरीज को आगे बढ़ाते रहेंगे और आपके पास नए नए टॉपिक से लेके जो एक नंबर जिससे डायरेक्ट पूछा जाता है उस पर वीडियोस बनाते चलेंगे। थैंक यू सो मच, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।